आलू और sabudana ke papad तो अक्सर ही हम अपने घरों में बनाते हैं, लेकिन आज आपके साथ हम शेयर करने वाले हैं besan ke papad ki recipe. ये besan ke papad जितने सुंदर दिख रहे हैं, बनाने में उससे कहीं ज़्यादा आसान है और खाने में तो सुपर टेस्टी हैं। तो इस besan ke papad में कुछ सावधानियां भी हमें बरतनी होती हैं, जो कि ये सारे टिप्स और ट्रिक्स आपके साथ इस वीडियो में हम शेयर करने वाले हैं, जिसकी वजह से आपके जो पापड़ हैं वो बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे और बहुत ही परफेक्ट बनेंगे। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगेगी ना तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर कीजिएगा। और पापड़ की बहुत सारी रेसिपीज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला और ज़रूरी टिप्स ये है कि बेसन को आप किसी कटोरी या कप से ही मेज़रमेंट करके लीजिएगा, जैसे कि हमने कटोरी से लिया हुआ है। तो यानी कि एक कप के जितना ये बेसन है या कटोरी जो भी आप बोल लें, तो आप इसको कटोरी, कप, ग्लास किसी से भी माप कर ही लीजिएगा, जिससे कि सारी चीज़ें जब हम मेज़रमेंट करके बनाते हैं ना तो हमारी कोई भी रेसिपी हो एकदम परफेक्ट बनती है। तो एक कटोरी हमने जो है बेसन लिया है, बेसन को छान कर लेना है। तो जितना हमने बेसन लिया था उसी कटोरी से हमने एक कटोरी पानी डाल दिया है और इसे काफ़ी अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं पानी के साथ। तो सबसे पहले हमने केवल एक कटोरी ही पानी डाला है। पानी की सारी क्वांटिटी आपको स्क्रीन पर भी हम मेंशन करते जा रहे हैं, जिससे कि अगर आप पहली बार बना रहे हैं तो भी प्रॉब्लम ना हो। तो काफ़ी अच्छे से जब ये मिक्स हो जाएगा ना, तब सेम उसी कटोरी से सात कटोरी के जितना हम पानी डालेंगे। तो आप देख सकते हैं ना, तो इसीलिए किसी भी कटोरी या कप का मेज़रमेंट साथ में ज़रूर रखिएगा, जिससे आप अगर पहली बार भी बनाएं तो आपकी रेसिपी ख़राब ना हो। तो अब ये हमने सात कटोरी सात कप पानी डाल दिया है और एक छोटी चम्मच के जितना हम इसमें डालते हैं अजवाइन। अजवाइन से काफ़ी अच्छा इसका टेस्ट आता है, आप इसमें जीरा भी ऐड कर सकते हैं। और अब इसमें डालेंगे नमक। तो टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालना है, हमने एक छोटी चम्मच नमक डाला है। नमक पापड़ में कम ही डालें क्योंकि सूखने के बाद तेज हो जाता है नमक। और इसे हम कर लेते हैं बढ़िया से मिक्स। लम्स इसमें बिल्कुल नहीं होने चाहिए, इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। अगर थोड़े बहुत लम्स हैं तो आप चाहें तो आप इसको छान भी सकते हैं। तो चलिए अब सारी चीज़ें मिक्स हो गई हैं। अब इसको जिस बर्तन में बनाना हो ना उसमें हम शिफ्ट कर लेते हैं। तो इसको बनाने के लिए आप कोई मोटी ही तले का, मोटे ही बॉटम का बर्तन इस्तेमाल कीजिएगा, जिससे कि ये बैटर जो है जले नहीं। तो अब इसको गैस ऑन करके हमने चढ़ा दिया है। अब इसमें थोड़ी सी हींग ऐड कर देते हैं। भाई besan ke papad हैं, हींग तो इसमें ज़रूरी है क्योंकि उसी की वजह से बहुत ही बढ़िया टेस्ट लगता है। अब बारी आती है इसमें papadkhar डालने की। तो इसमें हमने एक कटोरी एक कप बेसन लिया है, उसके हिसाब से हम इसमें दो पिंच के जितना papadkhar ऐड करेंगे। Papadkhar से जो पापड़ हैं वो बहुत क्रिस्पी बनते हैं, बहुत बढ़िया बनते हैं। खाने में उसका जो टेस्ट है वो भी काफ़ी कुरकुरा होता है।
लेकिन हाँ, पापड़ खार डालना बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, लेकिन इसे इसकी जो क्वांटिटी है ना वो आप परफेक्ट डालिएगा, क्योंकि अगर कम होंगे तो भी आपके पापड़ ख़राब हो सकते हैं और अगर ज़्यादा हो गए तो भी आपके पापड़ का जो कलर है वो भी ख़राब हो जाएगा। तो इसीलिए एक कप हमने बेसन लिया था तो दो पिंच पापड़ खार एकदम परफेक्ट है, एनफ है क्वांटिटी इसकी। और अब इसे हम धीमी आंच पर लगातार चलाते रहेंगे। बेसन को बिल्कुल भी चलाना बंद नहीं कीजिएगा, इसे हमें धीमी आंच पर ही पकाना होता है। 20 से 22 मिनट का टाइम आपको लगेगा। हाई फ्लेम बिल्कुल नहीं कीजिएगा, क्योंकि बेसन आप जानते हैं जैसे हम लोग कढ़ी वगैरह बनाते हैं ना, तो स्टार्टिंग में देखिए चलाना काफ़ी ज़रूरी होता है। उसी तरीके से भाई ये कढ़ी तो नहीं है, ये पापड़ है, तो इसे चलाना तो ज़रूरी है। और अभी कुछ ही मिनट हुए हैं, इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो थोड़ी सी चेंज होना स्टार्ट हो चुकी है। देख सकते हैं पहले से काफ़ी गाढ़ा होने लग रहा है। तो बस इस टाइम पे बिल्कुल भी चलाना स्किप नहीं कीजिएगा। स्टार्टिंग में दो से तीन मिनट के लिए आप चाहें तो गैस की फ्लेम को तेज़ कर सकते हैं, लेकिन जैसे जैसे ये कुक होने लगेगा तो बिल्कुल भी इसको जो है स्किप मत कीजिएगा। अब इसमें थोड़ा सा कलर लाने के लिए हम ऐड करते हैं फूड कलर का। तो यहाँ पर हमने पीले रंग का कलर डाल दिया है। कलर देखने में काफ़ी अच्छा लगता है, इसीलिए हमने इस्तेमाल किया है। टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आता है। आपके पास फूड कलर नहीं है तो आप बिल्कुल स्किप कीजिएगा। बहुत लोग क्या करते हैं, जैसे फूड कलर नहीं होता है तो आप हल्दी का इस्तेमाल गलती से भी नहीं कीजिएगा, नहीं तो आपके जो पापड़ है ना उनका जो कलर है वो लाल हो सकता है और फ्राई करने के बाद तो और भी मतलब थोड़ा सा गंदा लगता है उसका कलर। तो चलिए अब इसको हमें लगातार मिक्स करते जाना है। अब ये पकने की कंसिस्टेंसी पे आ चुका है, बैटर काफ़ी ज़्यादा थिक हो चुका है। टोटल हमें 21 मिनट हो चुके हैं इसे पकाते हुए और इसे हमने पूरी प्रोसेस के लिए धीमी आंच पर ही पकाया है, कोई हाई फ्लेम या लो फ्लेम नहीं किया है। तो गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है। थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डालेंगे, थोड़ी सी धनिया की पत्ती भी डाल देते हैं, पापड़ में काफ़ी अच्छा लगता है ये। और अब इसे हम कर लेते हैं मिक्स। इसे बहुत ज़्यादा ठंडा करने की गलती बिल्कुल नहीं कीजिएगा, इसे मिक्स कीजिएगा और एक से दो मिनट इसको रेस्ट दीजिए और उसके बाद हम पापड़ बनाना स्टार्ट करेंगे, क्योंकि ये बेसन है बहुत जल्दी से गाढ़ा हो जाता है। तो पापड़ को फैलाने के लिए हमेशा मोटी ही प्लास्टिक का इस्तेमाल करें। अगर पतली प्लास्टिक है तो उस पर तेल या घी लगाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। को उस पर तेल ज़रूर लगाइएगा अगर आपकी प्लास्टिक पतली है, वरना ये पापड़ चिपक भी जाते हैं। मोटी प्लास्टिक है तब तो बहुत ही आसानी से निकल आएंगे। और ये पापड़ छोटे या बड़े जितने जैसे आपको बनाने हो उस हिसाब से ये बैटर को डालकर फैला लीजिए। बहुत ज़्यादा फैलाने की गलती नहीं कीजिएगा, क्योंकि बेसन है जैसे जैसे ये सूखता है वैसे ये काफ़ी पतला हो जाएगा, तो इसीलिए थोड़ा मोटा ही फैलाइएगा। तो सारे पापड़ को हमें इसी तरीके से बना लेना है और हम इसे ले चलते हैं धूप में सुखाने के लिए। आप इसको पंखे की हवा में भी सुखा सकते हैं, लेकिन उसमें ना थोड़ा सा टाइम लग जाएगा, मतलब दो से तीन दिन का टाइम लग जाएगा। लेकिन अगर आप इसे धूप में सुखाएंगे ना तो एक दिन में ये काफ़ी अच्छे से सूख जाएंगे।
तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वैसे हमारे चैनल पर आपको पापड़ या चिप्स की या फ्राइम की बहुत सारी रेसिपीज़ देखने को मिल जाएंगी, तो प्लीज़ आप एक बार चेकआउट कर सकते हैं। और ये लीजिए, बातों ही बातों में सारे जो besan ke papad थे वो सूख गए, मतलब एक दिन का टाइम लग गया था। और आप देख सकते हैं सूखने के बाद भी कितने पतले पापड़ बने हुए हैं ना, तो इसीलिए आप इसको थोड़ा मोटा ही फैलाइएगा। और अगर आपका जो बैटर है काफ़ी अच्छे से पका होगा, सारी चीज़ें आप मेज़रमेंट के हिसाब से बनाए होंगे, तो आपके पापड़ गारंटी है कि बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे। सेम चीज़ अगर आपने फॉलो करके बनाई है तो ख़राब होने की तो कोई गुंजाइश ही नहीं बचती है, क्योंकि सारे टिप्स और ट्रिक्स, छोटी-छोटी चीज़ें, छोटी-छोटी बातें हमने आपके साथ अच्छे से शेयर की है। तो देख सकते हैं ये पापड़ कितने अच्छे से फ्राई हो रहे हैं और अपनी साइज़ से बड़े भी हो रहे हैं। ये पापड़ खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, एक बार आप बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो उम्मीद करते हैं रेसिपी अच्छी लगी होगी, ट्राई कीजिएगा, फीडबैक शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और हाँ, पापड़ और चिप्स फ्राइम की बहुत सारी रेसिपीज़ आपको देखने को मिलेंगी। तो हम मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।